तो hello friend, welcome back to my channel. दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूँ instagram के पांच टिप्स या ट्रिक्स या बोल सकते हैं पांच हिडन फीचर। दोस्तों कुछ इसमें से होंगे स्टोरी से रिलेटेड, instagram स्टोरी से रिलेटेड और कुछ प्राइवेसी रिलेटेड होने वाले हैं दोस्तों। तो वीडियो को स्किप मत करिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ही आप समझ पाएंगे। तो चलते हैं दोस्तों आगे। मेरा नाम Sunny अरोरा और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। तो दोस्तों सबसे पहले जो टिप बताने वाला हूँ या फीचर बताने वाला हूँ हिडन, सबसे पहला जो है वो है स्टोरी से रिलेटेड। तो आपको करना क्या है, यहाँ पर आपको कुछ भी लिख लेना है। तो मैं यहाँ लिख लेता हूँ। तो आपको यहाँ पर कुछ भी, अगर आपको कुछ भी अपनी स्टोरी में लिखना हो तो उसके लिए बताने वाला हूँ। तो आप यहाँ पर कुछ भी अपना टाइप कर लेना, hello welcome back to my channel या जो भी मैं लिख देता हूँ। बस आप जो भी यहाँ पर लिखना चाहें फटाफट वहाँ लिख लीजिएगा और उसके बाद जो आगे का काम है वो बताने वाला हूँ। ठीक है, हेलो welcome back. अब मैंने ये लिख लिया सिंपल सा। अब मैं यहाँ पर इसको नेक्स्ट कर दिया। यहाँ पर आपको दोस्तों जो ट्रिक बताने वाला हूँ, आपको करना क्या है, उसको यहाँ पर सिलेक्ट करना है और सारे के सारे आपके जो भी हैं इनको पूरी तरह से आपको यहाँ पर ऐसा सिलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पर ऊपर कलर करना होता है, तो आपको यहाँ कलर पे क्लिक करते थे और आपको यहाँ पर इतने सारे कलर रहते थे, आपको कलर सेलेक्ट करना रहता था। बट मैं आपको एक ऐसा ट्रिक बताने वाला हूँ जिससे आप रेनबो कलर कर पाएंगे अपने यहाँ टेक्स्ट में। कैसे, आपको सिंपली सबको सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद आपको करना क्या है, जो नीचे कलर्स दिख रहे होंगे आपको किसी भी एक कलर पे आपको ऐसे फिंगर को दबा के रखना है। तो आप देखेंगे ऐसा सिस्टम ऐसा दिखने लग जाएगा। उसके बाद आपको करना क्या है, एक फिंगर रखना है आपको इधर और एक फिंगर को रखना है आपको यहाँ पर इस वाले एरो पे, आपको दिख रहा होगा एंड वाले एरो पे, और दोनों को कंटिन्यू आपको साइड में ऐसे करके ऐसे लेके जाना है। तो आप ये देखेंगे रेनबो टाइप का कलर आपको दिख रहा होगा, ये आ चुका है। मैं पीछे का बैकग्राउंड चेंज कर देता हूँ जिसको आप इजीली देख पाएंगे। तो आप बहुत इजीली ये चीज़ कर पाएंगे। आप देख रहे होंगे यहाँ पर जो कलर आया है इस पर आपको देखेंगे जो टेक्स्ट पे, स्टोरी पे जो कलर आया है टेक्स्ट पे पूरी तरह से अलग अलग आया है, क्योंकि जिस हिसाब से उसको सिलेक्ट करा गया था उसके बाद वो सबका सब अलग कलर आया होगा, आपको दिख रहा होगा यहाँ से। उसके बाद दोस्तों जो दूसरा बताने वाला हूँ वो भी बहुत काम का है दोस्तों। होता क्या है, कुछ पोस्ट या कुछ अपने पोस्ट ऐसे होते हैं जिसको हमने शेयर तो कर दिया बट उसको डिलीट नहीं करना चाहते हैं और कुछ टाइम के लिए उसको प्राइवेट, आपका अकाउंट पब्लिक है बट कुछ टाइम के लिए उस पोस्ट को आपको प्राइवेट करना है या पब्लिक करना है ताकि वो डिलीट भी ना हो और आपका पोस्ट वहीं का वहीं भी रहे और किसी को दिखे नहीं। तो उसको कैसे कर सकते हैं, तो हाइड करना, लाइक बोल सकते हैं हाइड करना। तो उसके लिए आपको करना क्या होगा दोस्तों, अपने किसी भी पोस्ट पे जाना है, लाइक ये मेरा पोस्ट है, ये मुझे हाइड करना है तो उस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ नीचे ऑप्शन मिल रहा है आर्काइव का, आपको उस पर क्लिक कर देना है। आर्काइव होने के बाद वो यहाँ से आपका हट जाएगा, यहाँ आपको नहीं दिखेगा। अगर आप आपको वापस करना हो आपको भी नहीं दिखेगा और किसी को भी नहीं दिखने वाला आपकी प्रोफाइल में जो भी आएगा। अगर आपको वापस देखना हो तो आपको यहाँ थ्री डॉट्स पे क्लिक करना है। थ्री डॉट्स पे क्लिक करने के बाद आपको सबसे ऊपर आर्काइव वाला ऑप्शन दिख रहा होगा, उस पर क्लिक करना है। उस पर जाने के बाद आपको स्टोरी आर्काइव दिख रही होगी, आपको उस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप उस पर क्लिक करेंगे नीचे आपको ऑप्शन मिल रहा होगा पोस्ट आर्काइव का, आपको उस पर क्लिक करना है और आपको ये पोस्ट आपको मिल जाएगा। अगर आपको ये वापस लेके जाना है तो आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा और नीचे नीचे शो ऑन माई प्रोफाइल पे क्लिक करना होगा तो ये वापस चले जाएगा। और आप यहाँ बैक आएंगे तो आप देखेंगे यहाँ लिखा भी हुआ है only you can see this post he have archived, मतलब ये आपका प्राइवेटली हो चुका है, इसको कोई भी नहीं देख सकता आपके अलावा, जो कि बहुत ही शानदार तरीके से आप इसका यूज़ कर सकते हैं। जो तीसरा टिप बताने वाला हूँ दोस्तों वो उनके लिए आपको होगा, आपने कुछ ऐसे लोगों को फॉलो कर रखा होगा, वो बहुत सारे आपके वो डालते हैं, क्या बोलते हैं, पोस्ट डालते हैं या स्टोरी डालते हैं, आप नहीं चाहते कि उनकी पोस्ट या स्टोरी आपको दिखे, बट आप उसको अनफॉलो भी नहीं करना चाहते हैं कुछ इशू की वजह से, चाहे रिलेटिव हो या कोई फ्रेंड्स हो, जिसको पता लग जाए, तो उसके लिए आप वाली ट्रिक यूज़ करते सकते हैं जो मैं बताने वाला हूँ। उसके लिए आपको करना क्या है, आपको उस प्रोफाइल पर जाना है जिस बंदे को आपको हाइड या, तो लाइक ये मैंने अपनी पर्सनल की प्रोफाइल खोल ली। यहाँ पर आने के बाद आपको करना क्या है दोस्तों, यहाँ पर आने के बाद आपको प्रोफाइल के आगे फॉलोइंग वाला जो ऑप्शन दिख रहा है आपको उस पर क्लिक करेंगे तो आपको नीचे देखेंगे इतने सारे ऑप्शन मिल रहे हैं। यहाँ पर आपको जाना है म्यूट वाले ऑप्शन पे। यहाँ पर आपको क्या म्यूट करना है, उसकी पोस्ट या स्टोरी, आप जिस पे भी क्लिक कर देंगे, लाइक पोस्ट और स्टोरी दोनों पे क्लिक कर दिया, अब इसके आपको ना पोस्ट दिखेंगे आपके पेज पे, ना स्टोरी दिखेगी स्टोरी टैब पे, मतलब पूरी तरह से हाइड हो जाएगा, आपको पता भी नहीं चलेगा या पोस्ट या स्टोरी कुछ भी डालेगा। तो आप ऐसा कर सकते हैं और उसको भी नहीं पता चलेगा कि आपने ऐसा कर रखा है, और आप फॉलो के फॉलो भी रहेंगे और दोनों चीज़ें वहाँ पर हो जाएगी, जो कि बहुत ही कमाल का फीचर है। उसके बाद दोस्तों एक और चीज़ बता दूं इसी में, ये तो हो गया जिसको हम नहीं देखना चाहते हैं। कुछ ऐसे पोस्ट होते हैं जिनको हमें नोटिफिकेशन चाहते हैं कि ये जब भी पोस्ट डाले या स्टोरी डाले तो सबसे पहले मुझे नोटिफिकेशन आए। तो उसके लिए आपको करना क्या है, उसकी प्रोफाइल पे विजिट करना है और ऊपर आपको दिख रहा होगा बेल का आइकन आपको दिख रहा है, आपको उस बेल वाले आइकन पे क्लिक करना है। उसके आइकन पे क्लिक करने के बाद आप नीचे देखेंगे आपको ये इतने सारे ऑप्शन मिल रहे हैं कि जैसे ही वो पोस्ट डाले तो आपको स्पेशल नोटिफिकेशन आए, स्टोरी डाले तो नोटिफिकेशन आए, आईजीटीवी डाले तो नोटिफिकेशन आए, रील्स डाले तो नोटिफिकेशन आए। तो आप ये सब चीज़ें टिक कर देंगे और जब भी वो चीज़ डालेगा तो आपको स्पेशल नोटिफिकेशन आ जाएगा। दोस्तों जो चौथा टिप बताने वाला हूँ उसके लिए आपको करना क्या है, यहाँ पर आ जाना है अपने प्रोफाइल वाले पेज पे, वहाँ प्लस के आइकन पे क्लिक करना है और नीचे आपको गाइड का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ गाइड पे आने के बाद दोस्तों नीचे आपको एक पोस्ट का ऑप्शन मिल रहा है। यहाँ पर आने के बाद आपको योर पोस्ट पे आना है। यहाँ पर आप दोस्तों आप क्या कर सकते हैं, जो आपने पुरानी पोस्ट डाली है उनको समराइज़ कर सकते हैं। लाइक मैंने यहाँ पर अपनी फ़ोटोज़ को सिलेक्ट कर लिया, जो मैंने पोस्ट पहले ही अपलोड करे हुए थे उनमें से मैंने कुछ पोस्ट को यहाँ पर सिलेक्ट कर लिया। मैं नॉर्मल से पोस्ट सेलेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ नेक्स्ट कर दिया। यहाँ नेक्स्ट करने के बाद आपको सबको टाइटल देना है इंडिविजुअल। तो लाइक मैं यहाँ पर पहले डाल देता हूँ नाम मेरा Sunny, ठीक है, और ये नीचे वाला है ये वाला वैक्सीन लगवाई तो ये वाली डाल देता हूँ वैक्सीन वैक्सीनेशन, ठीक है। नीचे आएंगे ये नेचर का है तो यहाँ पर मैं डाल देता हूँ नेचर का। तो यहाँ पर पर्टिकुलर आपको एक सबको नाम दे देना है और ये भोपाल डाल देता हूँ, ठीक है। ये हो गया है, सबके टाइटल दे दिए गए हैं।
जितनी भी हैं आपको सबको टाइटल दे देना है। टाइटल देने के बाद आपको यहाँ नेक्स्ट पे क्लिक करना है। नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो आपको ये एक प्रीव्यू टाइप की देखना चाहें तो आप प्रीव्यू दिख जाएगा, सब ऐसा दिखेगा। और उसके बाद आपको यहाँ कर देना है उसको शेयर। जैसे ही आप शेयर करेंगे तो आपको अपनी प्रोफाइल में एक अलग सा दिखने लग जाएगा। आप देखेंगे एक अलग सा दिखने लग गया है रील्स के बगल में, जो पहले नहीं आता था, अब आपको यहाँ पर एक अलग सा ऑप्शन दिखने लग गया है। यहाँ पर आप चाहे कितनी भी गाइड बना सकते हैं, तो वहाँ पर अगर आप कुछ बताना चाहते हैं कि मैं यहाँ यहाँ गया हूँ, ऐसी ऐसी चीज़ें, तो आप यहाँ पर रख सकते हैं। समरी टाइप की आपको यहाँ दिखने लग जाएगी, जो कि बहुत शानदार तरीके से आप इसका यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों जो मैं लास्ट फीचर बताने वाला हूँ बहुत ही कमाल का फीचर है दोस्तों। आपको पता होगा यहाँ पर अगर अपनी स्टोरी पे जाते थे तो पहले अपनी स्टोरी पे अगर आपको अपनी बहुत सारी फ़ोटोज़ अपलोड करना होता था तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती थी। यह आईफोन यूज़र के लिए बहुत पहले बहुत ईजीली आ जाता था। कैसे? अगर आपको अपनी अपनी यहाँ प्रोफाइल पे फ़ोटो अपलोड करना ही है तो मैं पहले इसको यहाँ लिख के हटा दूँ। ये जैसे आपने ये हटा दिया। अब यहाँ पर आपको बहुत सारी अपनी फ़ोटोज़ अपलोड करना है तो पहले क्या होता था, बहुत दिक्कत आती थी, बट मैं आपको ऐसी ट्रिक बता रहा हूँ जिससे आप इजीली अपनी जितनी भी फ़ोटोज़ आपको एक स्टोरी में डालना हो तो ईजिली डाल पाएंगे। कैसे? तो उसके लिए आपको करना क्या है, अपनी गैलरी में जाना है। गैलरी में जाने का जिस फ़ोटो को आपको पोस्ट करना है अपने उस प्रोफाइल में या बोल सकते हैं अपनी स्टोरी में, तो आपको करना क्या है, वहाँ जाके जितना बड़ा करके आपको डालना है उसको बड़ा कर लेना है, जूम कर लेना है और वहाँ से उसका स्क्रीनशॉट ले लेना है जिन जिन फ़ोटो को आपको पोस्ट करना है। तो लाइक मैंने एक फ़ोटो का ये ले लिया, दूसरा मुझे ये वाला डालना है तो मैंने उसको भी जूम करके स्क्रीनशॉट ले लिया, और ये और जितने भी डालने हो आपको सबके स्क्रीनशॉट ले लेना है। तो लाइक मैं एक ऐसे ही डाल दे रहा हूँ, ये तीन, तो ये जल्दी जल्दी मैं सारी कोई सी कोई सी फ़ोटो सेलेक्ट कर लेना हूँ। आप अच्छे से उसको डिज़ाइन करिएगा। तो जितनी भी आपको डालना हो सबको आपको क्लिक कर लेना है। अब ये मैंने सबके स्क्रीनशॉट ले लिए। स्क्रीनशॉट लेने के बाद आपको करना क्या है, वापस अपने instagram वाली स्टोरी पे आना है और यहाँ पर आपको करना क्या है दोस्तों, यहाँ पर आपको अब आपको यहाँ अलग से ए पे क्लिक करना है। जैसे ही वहाँ क्लिक करेंगे तो आपको एक अलग से टाइप करने के लिए खुल गया है टेक्स्ट के लिए। अब आपको यहाँ पर क्लिप वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और आपने जितने भी स्क्रीनशॉट लिए हैं सब आपको यहाँ पर ऑटो सेव हो जाएंगे। आप जैसा चाहें उसका ईजिली यहाँ से उसका यूज़ कर सकते हैं। आप देखेंगे जितनी फ़ोटो चाहें आप लगा सकते हैं, अब कोई वो नहीं है जितनी फ़ोटो आपको डिज़ाइन करके लगा रहा हूँ मैं जल्दी जल्दी में कैसे भी लगा दे रहा हूँ, आप चाहें जितने जैसे भी अच्छे से लगा सकते हैं। आप देखेंगे कितने भी स्क्रीनशॉट हो आप इजीली उसको यहाँ पर लगा सकते हैं, स्क्रीनशॉट या फ़ोटोज़ बोल सकते हैं। ये तो मैंने आपको जल्दी जल्दी में फ़ोटोज़ के लिए आप अच्छे से उसको स्क्रीनशॉट लेके डालेंगे तो बहुत अच्छे से इसका यूज़ कर पाएंगे। आप देखेंगे कितनी सारी यहाँ पर आपकी फ़ोटोज़ आप लगा सकते हैं एक ही स्टोरी में और कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली। आप देख सकते हैं कितनी प्रॉब्लम नहीं होने वाली, बहुत ईजीली। एक मेथड तो ऐसा हो गया, आप इसको ऐसा लगा सकते हैं। और इजी मेथड करना हो तो आपको यहाँ पर क्लिक करना है। यहाँ जाने के बाद नीचे की तरफ आएंगे, आपको एक प्लस वाला आइकन दिख रहा है जो अभी अभी कुछ टाइम पहले ही इस फीचर को जोड़ा गया है। इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद भी आप यहाँ से अपनी जितनी भी फ़ोटोज़ हैं डायरेक्टली अपलोड कर सकते हैं।
तो मैंने आपको दोनों मेथड बता दिए, स्क्रीनशॉट के थ्रू भी आप इसके थ्रू भी डाल सकते हैं। तो दोस्तों ये पांच फीचर्स है या पांच टिप्स जो मैंने बताई instagram की। उम्मीद है आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। तो थैंक यू.
तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद है तो प्लीज़ लाइक जरूर करें। अगर आपको लगता है दोस्तों मेरी वीडियो में कुछ कमी है तो आप मुझे डिसलाइक भी कर सकते हैं दोस्तों। और अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी, आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं दोस्तों, मैं डेफिनेटली उस पर रिप्लाई करूंगा। और हो सके तो आप मेरी वीडियो को शेयर करना ना भूलें। और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए और आप मेरी वीडियो पहली बार देख रहे हैं दोस्तों, नीचे आपको Subscribe का बटन दिख रहा होगा तो प्लीज़ उसको Subscribe के बटन को दबाना ना भूलें, ताकि मेरे चैनल की नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिले दोस्तों। और हो सके तो मुझे instagram और फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलना, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा। तो थैंक यू दोस्तों।